Good morning friends, welcome to Teaching Guru तो आज के टॉप में हम बात करेंगे Group Technology के बारे में की Group Technology क्या होती है और इसके benefit के बारे में देखेंगे कौन-कौन से benefit होते हैं अगर हम Group Technology करते हैं तो basically हम Group Technology किसके बारे में बात करे हैं हम कर रहे हैं SIMS के बारे में यानि की Computer Integrated Manufacturing System में अगर हम किसी भी इंड्रस्ट्री में जाते हैं, वहां पे अगर हम ग्रूप टेक्नोलोजी करते हैं, तो इसका में क्या फाइदा होता है? और पहले हम देखें कि ग्रूप टेक्नोलोजी बेसिकली होता क्या है? तो देखें, it is a manufacturing philosophy which takes advantage of their similarity in design and manufacturing to divide a group of part into a few part families. देखें, जब भी हम किसी भी इंड्रस्ट्री में कोई भी product बनाते हैं, तो हमारे पास different different product बनने के लिए आ जाते हैं. अब हमें क्या करना पड़ता है? अगर हमारे पास एक similar product आते हैं दोबारा बनने के लिए, तो हमें उसका दोबारा से prototype बनाना पड़ते हैं, दोबारा से उसकी coding करने पड़ती है, और दोबारा से उसकी पूरी drawing है, वो बनानी पड़ती है. मगर अगर हम group technology कर देंगे तो जो हमारी पीछे, जो हमारी पुरानी जैसा कि हमने उसके similar अगर कोई product बनाया, तो उसी की हम drawing का इस्तमाल करके, उसमें थोड़ से changes करके, new हम अपनी जो production line को जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर सकते हैं. जैसे कि example से समझते हैं, जैकर if a company producing 10,000 product बना रही है, कोई company अलग-अलग parts के, different type of parts depending upon their design and manufacturing characteristics, तो क्या है, अगर कोई company 10,000 product बना रही है, उसका design अलग-अलग part के, अलग-अलग उसके उपर design, जो manufacturing process है, तो हम क्या करेंगे, उनको divide कर देंगे, 40 से 50 के बीच में, different part families के बीच में, उसको हम divide कर देंगे, divide करने से क्या होगा, हमें पता चल जाएगा कि इसके उपर अगर हमने ये design इसके उपर लगाया, या फिर इसके उपर ये manufacturing operation लगाया, तो उसके साब से हम उसमें से, जो हमें पीछे हमने same operation लगाया था, उसकी जो part families में से, उसके part को निकालेंगे उसके उपर तोड़ी changes करके हम जल्दी से जल्दी अपने production line को start कर सकते हैं, तो ये था group technology, इसको group technology बोला जाते हैं कि जो similar type of product है, उनको एक group में उसको, एक part family में बना के एक group में उसको रख देना, ये होता है group technology, benefit क्या है group technology था हमने बना ली, अब इसका benefit क्या होगा group technology का, इसका benefit होगा, it will help to process planning and overall production schedule, जो overall हमरा production schedule होगा, उसके हम planning असानी से मकर पाएंगे, उसके अंदर हमें help करेगी, accuracy को increase करेगी, perform machine cell, machine cell के बारे में आगे की वीडियो में बात करेंगे, machine cell क्या होता है, उसको help करेगी हमें perform करने में, standardization होगी product की, और अगर हम 10,000 product बना रहे है तो उसको हमने 40-50 part में इसको families में, part families में इसको divide कर देंगे, जिससे कि होगा, जो हमारी manufacturing efficiency वो improve होगी, और like a new setup, हमारा setup time में वो भी कम लगे, क्योंकि हमने part families में इसको, part families में इसको change कर दिया, जिससे कि हम जो product मना रहे हैं, part families में वो उस product को उठा के, उसमें change करके, new product हमा कि कई पहले हमें 10,000 product की inventory रखने पड़ती थी, अब हम क्या कर रहे हैं, 40-50 part families की inventory हम रख रहे हैं, तो यह था basically part families की part families क्या होती है, आई ओप आपको वीडियो चला लगो, हमने group technology के बारे में पड़ा, next वाली वीडियो में, part families के बारे में बात करेंगे, part families क्या होती है, thank you जए आपको में भीज रहे हैं, में ज्खको झाapeह है के बावोपों है है